वज़व करहें हालो प्रेंड्ट्स मैं अपका दोसत अंकूर गिलओ स्वागता अपका मेरी यूट्व चैनल अंकूर गेलओथ फोटोग्राफ溫 मैं दोस्तों हम फोटोग्राफ़ी सीख रहे हैं और फिसली क्लासों में हमने ये जाना कि लैंस के साथ में हम प्रेas कैसे कनेक्ट करते हैं और उसके बाद में दूसरी क्लास में हमने ये जाना कि हम कैमरे को कैसे होल और ग्रिप करते हैं एक सार फोटो खीचने के लिए और हमारी पोजिशन क्या होती है तो दोस्तों इन दो क्लासों के बाद में आज हमारी तीसरी क्लास है और तीसरी क्लास में ह Aperture के बारे में जानेंगे दोस्तो då aperture photographic sun ऑर इसमें क्या होता है दोस्तो यह aperture जो है lens के अंदर एक function होता है यानि कि lens के अंदर एक ring होती है और उस ring का जो hole का size होता है उसको aperture बोलते है दोस्तो एफ के द्वारा हम aperture को जानते हैं यानि कि हमारा जो camera के अंदर function होगा वो f के द्वारा जो भी number हमारे f के साथ में जो भी number होगा जैसे f 2.8, f 4, f 6, f 8 यानि कि हमारा जो aperture है वो f के द्वारा जाने जाता है और f के साथ जो figure होती है जो number होती है वो हमारी aperture की value होती है अब ये जानते हैं कि f 2.8, f 4, f 8, f 11, f 22 में क्या फर्क होता है दोस्तों ये aperture जो है lens के अंदर एक ring होती है उसके hole को हम aperture कहते हैं यानि कि hole का जो size होता है camera के अंदर जो ring होती है उसके अंदर जो hole होता है ring का जो hole होता है hole का जितना ज्यादा size बड़ा hole होगा उसका मतलब ही होता है कि जो हमारी number of figure है वो छोटी होती है जितना छोटा होल होगा उसका मतलब यह होता है कि हमारा नंबर ओफ फिगर जो है वह उतना ही बड़ा होगा F22 अपर्चर अगर हम 22 रखते हैं यानि कि अपर्चर की वैल्यो हम 22 रखते हैं तो हमारा जो रिंग का साइज होगा वह बहुत छोटा होगा अब हम F11 रखते हैं तो F11 रखने पर हमारा जो अपर्चर का साइज होगा यानि कि हमारा जो होल होगा वह F22 के मुकाबले ज्यादा बड़ा होगा F4 अगर हम अपर्चर की वैल्यो रखते हैं तो F22 और F11 के मुकाबले जो हमारा लैंस के अंदर रिंग है उस रिंग का जो होल का साइज होगा वह F22 और F11 के मुकाबले बहुत ज़्यादा बड़ा होगा ऐसे ही F2.8 तो यानि कि हमारे जो होल रिंग का जो होल है उस होल जो है वो और ज़्यादा बड़ा हो गया है अब इस होल के दौरा क्या होता है दोस्तों यह जो होल होता है लैंस के अंदर जो रिंग होती है इस रिंग का जो होल होता है इसके दौरा हमारे जो कैमरे के जो लाइट जाती है तो हमें कितनी ज़्यादा लाइट अपने सेंसर पर देनी है कितनी ज़्यादा लाइट हमें कब क्या सेटिंग के दोवारा हमें लाइट देनी होती है और दूसरा दोस्तों अपर्चर का जो काम होता है अपर्चर का हमारा ये काम होता है कि जो भी डैप् अपर्चर के दुओरा जान सकते है ucrazy क्येका छेद जितना चोटा होगा उतनी ही हमारी depth of field create होगी यानि कि हमारी जो सीद की घराई है वो ज़्यादा किलिएर आईगी जितना अपर्चर का value होगी यानि कि छेद का जो size है वो बड़ा होगा तो उसमें क्या होता है दोस्तो हमारी जो depth of field है यानि कि हमारे subject और subject के पीछे या आगे का जो field है वो इतना ज्यादा clear नहीं होगा जैसा कि अभी आपको दिखाई दे रहा होगा कि मेरे पीछे background जो है वो आपको blur दिखाई दे रही होगी मेरा face आपको clear दिखाई दे रहा तो यानि कि इस समय जो मैं recording कर रहा हूं अपने camera की मेरे camera में मैंने जो aperture की value रखी है वो 1.8 रखी हुई है और मैं 50mm 1.8 के दौरा ये video record कर रहा हूं दोस्तों तो मैंने क्या काम करा मैंने aperture की value कम रखी यानि कि मैंने अपना जो aperture का जो hole है वो मैंने पूरा खोल दिया जिसक के कारण सिर्फ मेरा face के लिए रहा है मेरे shoulder out हो रहे है और मेरे जो पीछे white background है वो भी आपको थोड़ा सा बिलरी दिखाई दी रही है अगर इसी video को मैं 22 पे या F-land पे click suit कर रहा होता तो दोस्तों मैं अभी आपको दिखलाएता हूं कि हमने 1.8 पे ये video click करी है और हम aperture को बढ़ाते हैं तब क्या effect पड़ता है दोस्तों तो दोस्तों अभी मैंने आपको बताया कि अभी जो मैं video shoot कर रहा था वो जो मेरे camera की setting थी aperture मैंने 1.8 रखा हुआ था और दोस्तों अब जो मैं video shoot कर रहा हूं वो video shoot है F-8 पर यानि कि अब जो मेरी aperture की value है वो मैंने 8 रख दी है तो दोस्तों अब depth of field जो है वो मेरी और जादा clear होगी होगी अभी क्या है कि पेछली जो पहले मेरी setting थी जो पहले मैंने aperture रखा हुआ अपने camera की setting में तो पहले सिर्फ मेरा face clear आ रहा था मेरे shoulder थोड़े से out और background भी थोड़ा सा और blur था अब क्या है कि अब मेरे face भी clear हो गया मेरे shoulder भी clear हो गया और दोस्तों देखेगा थोड़ा सा जो है background भी वो clear होगी है तो इस तरीके से हम aperture को change करते हैं जितना ज्यादा number of figure होगा उतना ही ज्यादा depth हमारी जो है वो clear होती चली जाएगी जितना छोटा number of figure होगा अपरचर का उतने ही depth blur जो है जो background है या हमारा foreground है जो depth है वो out होता चला जाएगा और जो हमारा subject है सिर्फ हमारा subject ही clear आएगा तो दोस्तों aperture depth of field में भी काम आता है और जो lens में हमने कि इतनी light देनी है उसका भी काम करता है और दोस्तों एक चीज और में बता दूँँ थोड़ा सा जो sharpness आती है हमारे image में वो sharpness यही reason है कि जितनी ज्यादा हमारी depth clear होगी उतना ही photo हमारा sharp दिखाई देगा और उतने ही सारी चीजे हमारी depth मतलब field के अंदर जो भी हमारा frame है ज कि सारी चीजे clear होने के लिए हमें number of figure जो है अपर चरका वो clear रखना होगा clear से मतलब कि जादा रखना होगा जिससे कि हमारी सारी चीजे clear हो सके और image हमारी सारी sharp आ सके जितना number of figure कम होता है तो दोस्तों depth भी उतनी ही blur होती चली जाएगी हमारा main subject clear हो जाता है बाकी चीजे थोड़ा सा out होती ही चली जाती है जिसको हम blurry बोलते हैं दोस्तों blur background करने का सबसे main reason ही ही होता है कि aperture का बहुत बड़ा रोल होता है कि हमारी जो subject है वो के लिए हो जाए background हमारी blur हो जाए तो अपरचर का बहुत बड़ा रोल है तो दोस्तों इस तरीके से हम aperture को define करते हैं दो एफ के साथ जो number of figure है आप पर चरकी वो कम रखता हूं और उसको मैं जैसे-जैसे change करता रहता हूं तो क्या effect पड़ता है वो एक example यहाँ पर आप देख लीजिए कि मैं आपको दिखला यहता हूं अभी देखे का दोस्तों अभी यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है यहाँ प 1.8 यानि कि जो हमारा aperture है वो 1.8 रखा हुआ है मैंने अब मैं इसको धीरे-दीरे change कर रहा हूं और जैसे ही मैं change करता हूं देखे कर दोस्तों यहाँ पर मैं change कर रहा हूं तो यहाँ पर फरक आ रहा है कि धीरे-दीरे क्या है कि अब हमारा bottle के ढकन के साथ साथ जो है background भी व number of figure जादा रखते हैं तो lens में कम रोशनी जाएगी लेकिन कम रोशनी जाएगी और साथ ही हमारा जो depth of field है जो field की गहरा ही है वो भी clear होती ही चली जाएगी तो दोस्तों इस तरीके से एक छोटा सा example मैंने यहाँ पर दिखलाया और इस example के द्वारा I think आपको यह समझ में आ अगर हम जो aperture ज्यादा रखते हैं कम रखते हैं तो दोस्तों यह एक छोटा सा example है बाकी aperture के बारे में बताने के लिए सबके अपनी अपनी राय है अपनी अपनी समझ है और दोस्तों जितना मुझे पता था मैंने यह knowledge आपके साथ सेर करी है अगर आपको यह वीडियो अच् चैनल को सब्सक्राइब केजिएगा और मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में देखते रहेगा